स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहाँ पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो अगेन यार आज आ, मैं डॉक्टर के पास गया हूँ और बहुत अच्छे से अब इलाज चल रहा है। मुंह में कैमरा वैमरा घुसेड़ दिया उन्होंने, कुछ वोकल कॉर्ड में कुछ इंजरी है छोटी सी, ठीक हो जाएगी, कुछ दवाइयाँ चल रही हैं। तो मैं आज का लास्ट लेक्चर होगा जहाँ पे मैं आपसे क्षमा चाहूँगा, जहाँ पे मैं थोड़ा सा धीरे बोलूँगा। मैंने माइक की आवाज़ को बढ़ा दिया है, बट मेरा आपको लगेगा ऐसा कि जोश नहीं है, बट जोश बहुत है। लेक्चर देने भी इंपॉर्टेंट थे, आप लोगों के एग्जाम भी आ रहे हैं, तो इसलिए सोचा कि अभी थोड़ा सा लो वॉइस, लो आवाज़ में ही पढ़ा देते हैं, चल जाएगा काम, बच्चे को समझने से मतलब है। लेकिन आप अपना खुद का जोश बरकरार रखिएगा। जो जो सवाल मैं आपसे पूछूंगा, मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप कमेंट सेक्शन पे उनका बहुत ही प्यारे तरीके से आंसर दें। ऑल्दो सेवन टू एट डेज़ का ट्रीटमेंट है, उसके बाद हम वापस से अपने उस जोश में आएंगे जिस तरीके से। अच्छा, आप तो नाइन्थ के बच्चे हैं, आपको शायद पता ना हो, आप देखिएगा पुराने लेक्चर्स, आप समझ जाएंगे कि हम काफ़ी जोश और होश में पढ़ाते हैं, बट कोई नहीं। चलिए, तो हमने लास्ट लेक्चर में यानी कि लेक्चर नंबर वन में मोशन के बात की थी कि क्या है बेसिकली, देखा जाए तो कि मोशन क्या है और रेस्ट क्या है, उसके डेफिनेशन को समझा था। और साथ ही साथ हमने समझा था कि वेक्टर और स्केलर क्वांटिटीज क्या होती हैं और डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। तो आज सबसे पहले तो हम डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के ऊपर numericals करेंगे। अगर आपने लास्ट लेक्चर नहीं देखा है तो पहले आपको वो देखना पड़ेगा, ऑब्वियस बात है, क्योंकि ये लेक्चर नंबर टू है। और हम डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को थोड़ा सा आज न्यूमेरिकल के माध्यम से समझेंगे, न्यूमेरिकली समझेंगे कि वो क्या है। दो तीन क्वेश्चन उसके ऊपर करेंगे। उसके बाद आज हम चलेंगे एक नए टॉपिक के ऊपर, बच्चे स्पीड एंड वेलोसिटी। अब क्वेश्चन क्योंकि एनसीईआरटी में बहुत लिमिटेड से हैं, तो सोचा कि मैं खुद से यहाँ पे कुछ सवाल लेके आऊँगा और हम उन्हें करेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहला सवाल थोड़ा सा इजी सवाल है कि आ, मान लेते हैं Rahul travels office to हो to home in two minutes and home to office back in three minutes. If distance between office and home is hundred meters, find distance, find total distance and displacement. तो इस क्वेश्चन में हमें टाइम भी दे रखा है, बट टाइम जो है उसका यहाँ पे कोई काम जो है वो नहीं है। तो मतलब ऐसे भी कभी कभार हो सकता है कि क्वेश्चन में कुछ चीज़ें ऐसी आ जाएँ जिसका कोई काम ना हो और वो हो सकता है आपको कंफ्यूज करने के लिए दे दें या दे दी गई हैं, या वैसे बहुत सारे क्वेश्चन में केमिस्ट्री के सेकंड चैप्टर में देखेंगे कंसंट्रेशन के क्वेश्चन में टेम्परेचर दे रखा होता है लेकिन कोई काम नहीं होता। तो ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और ये एग्जाम में एमसीक्यू फॉर्म में आ सकता है कि ऑफिस को हम ओ मान लेते हैं, ऑफिस से होम जो है वो 100 मीटर की दूरी पे है, तो राहुल ऑफिस से होम जाता है और फिर होम से वापस ऑफिस आता है। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि टोटल डिस्टेंस कितना हुआ, तो टोटल डिस्टेंस यहाँ पे हो जाएगा जाती बार 100 और आती बार वो वापस आया अपने घर तो 100, मतलब ऑफिस से घर, घर से ऑफिस, जैसे मैं समझ लो। तो टोटल डिस्टेंस जो हमारा हो गया वो 200 मीटर्स हो गया। और वहीं पे अगर मैं टोटल डिस्प्लेसमेंट पूछूं तो जहाँ से उन्होंने शुरुआत की थी ऑफिस से, तो वो घर गए और घर से वापस आप ऑफिस आ गए, तो जहाँ से उन्होंने शुरुआत की थी वो वहीं पे वापस आ गए हैं, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट जो है वो 0 मीटर हो जाता है, है ना। क्योंकि पता था कि जब वो घूम के वापस अपनी जगह पे आ जाए कोई ऑब्जेक्ट तो टोटल डिस्प्लेसमेंट जो है वो ज़ीरो हो जाता है। ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन। लेकिन एक सवाल है जो एग्जाम में काफ़ी बार देखा गया है, पूछा गया है, काफ़ी बार पूछा गया है, और वो ये है कि देयर इज, ये तो ncert का ही सवाल है, there is a circular track, there is a circular track of radius 7 meters. तो there is a circular track of radius 7 metre, एक सर्कुलर ट्रैक है जिसका रेडियस 7 मीटर है। Uh, a farmer covers one round in 20 seconds, calculate distance and displacement after 50 seconds. ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन क्या है, थोड़ा सा हिंदी अनुवाद अगर करें तो हमारे पास एक सर्कुलर ट्रैक है, लेट अस सपोज ये वो एक सर्कुलर ट्रैक है और इस सर्कुलर ट्रैक का जो रेडियस है वो हमारे पास 7 मीटर है। सर्कुलर ट्रैक का रेडियस हमारे पास 7 मीटर है।
तो एक फार्मर है जो 20 सेकेंड में इसका एक चक्कर काटता है, तो आपको बताना है कि टोटल डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट कितना होगा आफ्टर 50 सेकेंड्स। तो सबसे पहले तो हमें ये चेक करना होगा कि वो राउंड्स कितने चलता है, बिकॉज जितने राउंड चलेगा उसी के हिसाब से डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बनेगा। तो अगर हम स्टेटमेंट समझें तो time taken to complete one round, question में बोला हुआ है कि एक राउंड कंप्लीट करने में उसको 20 सेकेंड लगेंगे। तो मैथ्स के हिसाब से टोटल नंबर ऑफ राउंड्स जो हैं, टोटल नंबर ऑफ राउंड्स जो हैं वो कितने हो जाएंगे? तो आंसर है टोटल टाइम 50 सेकेंड है अपॉन में 20। तो वैसे भी आप हिसाब लगा सकते हो कि एक राउंड 20 सेकेंड में, फिर अगला राउंड 20 तो 40 हो गया, और फिर अगला आधा राउंड विच इज़ अगेन 10 सेकेंड में चलेगा। तो वैसे भी और मैथ्स के हिसाब से भी 2.5 राउंड्स हो जाते हैं। तो ये तो हमने अभी ये निकाला कि वो कितने राउंड्स चलेगा। अब अगर हम राउंड्स ना निकालने के पीछे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट निकालने के पीछे आए तो सबसे पहले मैं निकालता हूँ कि डिस्टेंस इन वन राउंड, एक राउंड में कितना डिस्टेंस जो है वो हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो यानी फार्मर जो है वो चलेगा एक राउंड में डिस्टेंस। तो एक राउंड में जो डिस्टेंस है वो होगा टू पाई आर। कैसे? मान लो उसने शुरुआत यहाँ से की, मतलब कहीं से भी की, तो फार्मर घूम के वापस यहीं आ गया, तो दिस इज द सरकमफ्रेंस। तो distance in one round is basically circumference, और सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला टू पाई आर होता है। तो टू पाई की value twenty two by seven and R is seven, तो कैंसिल होके हमारे पास 44 मीटर ये डिस्टेंस है एक राउंड में। पर वो राउंड चला कितना है, इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो ढाई राउंड चला है। एक राउंड में उसका डिस्टेंस जो है फार्मर जी का वो कितना है बच्चों, ओहो, एक राउंड में फार्मर जी का जो डिस्टेंस है वो कितना है भाई, 44। तो 2.5 राउंड्स में कितना होगा, 44 इंटू में 2.5 हो जाएगा। तो टोटल डिस्टेंस की अगर बात करें तो टोटल डिस्टेंस हो जाएगा 44 जो कि एक राउंड का है, इंटू में वो ढाई राउंड चला है। अब 44 इंटू में ढाई, 88 तो इंटू में 2 ही हो गया। अब 88 में 2 ऐड कर दिया तो हो गया 90, तो फिर मतलब कि ये हो गया वन वन टेन, मतलब 110 मीटर हो गया। तो बेसिकली जो टोटल डिस्टेंस हो जाएगा वो 110 हो जाएगा। बाकी आप कैलकुलेशन चेक कर लेना। 44 इंटू में 288 हो गया, 88 प्लस 22 यानी कि दो, नाइन्टी और प्लस हाँ तो 110 मीटर टोटल डिस्टेंस हो जाएगा। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ है कि टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या होगा। टाइम स्टैम्प पे अभी 8 मिनट हो रहे हैं, लगभग 9 मिनट हो रहे हैं। जल्दी से आप मुझे बताइए कि टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या होगा आफ्टर 2.5 राउंड्स। टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या होगा इस केस में? जल्दी से कमेंट सेक्शन पे आंसर दीजिए जब तक मैं पानी का एक सिप ले लूं। हाँ, तो आई होप आप लोगों ने कमेंट सेक्शन पे इसका आंसर दे दिया है कि टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या होगा। अब अगर डिस्प्लेसमेंट की बात की जाए तो एक राउंड में डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा ज़ीरो। जैसे अगर मैं इसको यहीं बना लूँ दोबारा से, एक राउंड में डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, यहाँ से घूम के वापस आया तो डिस्प्लेसमेंट हो गया ज़ीरो, दूसरे में भी हो गया ज़ीरो, और अगला वाला आधा चला है। तो डिस्प्लेसमेंट होता है स्टार्टिंग और फाइनल पोजीशन के बीच में गैप। तो दिस इज आर स्टार्टिंग यानी initial point and this is the final point. So this is the displacement, this is the displacement because shortest distance from initial to final point is called displacement. तो टोटल डिस्प्लेसमेंट जो है वो इस केस में हमारे डायामीटर के बराबर हो जाएगा। टोटल डिस्प्लेसमेंट जो है वो किसके बराबर हो जाएगा? डायमीटर के बराबर हो जाएगा। अब डायमीटर क्या होता है? टू इंटू में रेडियस। अब क्वेश्चन में रेडियस सेवन दे रखा है तो फोर्टीन मीटर हमारा टोटल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। बहुत सिंपल है। अगर क्वेश्चन में हम कुछ भी सॉल्व करते हो, राउंड फाइव आते या सिक्स आते तो ज़ीरो हो जाता है, बिकॉज एक पूरे राउंड में डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो जाता है। तो ये बात भी ध्यान रखनी है, कोई भी आधा राउंड आएगा तो डिस्प्लेसमेंट डायमीटर हो जाएगा, बट अगर कोई भी पूरा राउंड की फॉर्म में आता है, कोई न, कोई होल नंबर आता है वन टू थ्री फोर ऐसे आता है, तो उस केस में जो डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, हम्म। तो ये बेसिकली हमारा टोटल डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट का खेल हो जाता है। ठीक है जी, तो ये स्लाइड अब हमारा काम उससे पहले ही हो गया। ठीक है जी, अब अगर हम लोग बात करें आज स्पीड और वेलोसिटी के बारे में, जैसे हमने लास्ट लेक्चर में डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की बात की थी, अ, ऐसे यहाँ पे स्पीड और वेलोसिटी की बात जो है वो थोड़ी सी होगी। अब स्पीड क्या होता है, देखो हो सकता है आप में से बहुत सारे बच्चे स्पीड को बहुत पहले से ही जानते हो, जानते हो सकता है क्या जानते ही होंगे, हम लोगों ने सेवन्थ और एट्थ में ही पढ़ा हुआ है। स्पीड होता है आप कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं पर यूनिट टाइम, तो total distance travel by a body per unit time, इसको हम लोग स्पीड कह देते हैं। यानी द डिस्टेंस कवर्ड, एक बॉडी ने कितना डिस्टेंस कवर किया पर यूनिट टाइम, यानी कि डिवाइड बाय टाइम, इसको हम लोग स्पीड बोलते हैं। तो अगर मैथमेटिकली बात करें तो किसी भी बॉडी की स्पीड होती है कि उसने कितना डिस्टेंस जो है वो कवर किया डिवाइडेड बाय कितना टाइम, यानी कि कितना समय उसको लगा। तो स्पीड होता है डिस्टेंस पर यूनिट टाइम।
तो इस फॉर्मूले के हिसाब से, यानी कि स्पीड अगर डिस्टेंस पर यूनिट टाइम होता है तो इस फॉर्मूले के हिसाब से यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूँ कि what is the S I unit of speed, तो स्पीड की एस आई यूनिट, देखो स्पीड है क्या, कोई कितना डिस्टेंस चल रहा है डिवाइड बाय टाइम। ज़्यादा से ज़्यादा डिस्टेंस अगर कोई चलेगा कम से कम टाइम में तो हम कह देंगे उसकी स्पीड ज़्यादा है। ज़्यादा से ज़्यादा डिस्टेंस अगर कोई चलेगा कम से कम टाइम में तो हम कह देंगे उसकी स्पीड जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब डिस्टेंस की यूनिट होती है मीटर और टाइम की होती है सेकेंड, जिसको हम सिर्फ एस भी लिख सकते हैं। इस हिसाब से अगर मैं इसको थोड़ा टेढ़ा लिख दूं, मीटर पर सेकेंड ऐसे भी लिख सकता हूँ, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि हम सेकेंड को ऊपर ले जाएं तो मीटर पर सेकेंड एम एस की पावर माइनस वन भी लिख सकते हैं। ये भी मीटर पर सेकेंड है, ये भी मीटर पर सेकेंड है और ये भी मीटर पर सेकेंड है। अच्छा, प्लस ये एक डैश क्वांटिटी है। आप मुझे बताओ स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर? अगेन कमेंट सेक्शन में टाइम स्टैम्प बारह मिनट तेरह मिनट डालो और जल्दी से बताओ कि जो स्पीड है वो एक स्केलर क्वांटिटी होती है या एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। तो आंसर है स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी होती है। कैसे? बिकॉज डिस्टेंस जो है वो भी डायरेक्शन के साथ चेंज नहीं होता, ये हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था। और टाइम तो वैसे भी डायरेक्शन पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता, टाइम कैसे कर सकता है। तो डिस्टेंस और टाइम ये दोनों ही डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं करते, तो स्पीड भी नहीं करेगी, इसलिए ये एक स्केलर क्वांटिटी हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि यार स्पीड की एसआई यानी स्टैंडर्ड यूनिट तो मीटर पर सेकंड है, बट इंडिया में ज़्यादातर केसेस में स्पीड को किलोमीटर पर आवर में नापा जाता है। जैसे कि हमारी गाड़ियों में जो डिस्टेंस को नापता है उसको हम ओडोमीटर कहते हैं। तो यहाँ पे चाहे मैं एक पॉइंट भी लिख देता हूँ नोट का, आपसे एग्जाम में सवाल पूछा जा सकता है, एक नोट का पॉइंट लिख देता हूँ कि ओडोमीटर क्या होता है। तो odometer is a device which measures distance. हमारी गाड़ियों में जो डिस्टेंस को नापने के लिए लगा होता है उसको हम लोग ओडोमीटर कह देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही गाड़ियों में जो स्पीडोमीटर लगा होता है वो स्पीड को नापता है। बट आपने नोटिस किया होगा कि स्पीडोमीटर हमारी गाड़ियों में, स्कूटर में, बाइक में, इन सब में अक्सर स्पीडोमीटर किलोमीटर पर आवर में होता है। बट फिलहाल अगर मैं अभी एक और नोट का पॉइंट लगी, एग्जाम में एक आध नंबर में पूछते हैं वही सवाल। तो स्पीडोमीटर क्या है? यूज्ड टू मेजर स्पीड। हम इससे किसी की भी स्पीड निकाल सकते हैं। बट आप सब इस बात से मेरे हामी भरोगे कि हम हम सबके घरों में जो भी व्हीकल्स हैं उसमें जो भी स्पीड है वो किलोमीटर पर आवर में है, बट उसकी ऐसा यूनिट मीटर पर सेकंड में। इसलिए हमें ज़रूरी सीखना होगा कि कैसे हम लोग किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड और मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करते हैं। बहुत ज़रूरी होगा, जो कि हम आज सीखेंगे भी। बट स्पीड क्या है? Distance travelled per unit time. अगर हम इसको सिंबल फॉर्म में लिखें तो स्पीड का सिंबल v होता है। जी हाँ, कई बच्चों को लगता है स्पीड का सिंबल एस होता है, एस तो बल्कि डिस्प्लेसमेंट का सिंबल होता है, स्पीड का सिंबल we होता है, ध्यान रखिएगा। डिस्टेंस के लिए हम एक्स यूज़ कर सकते हैं, टाइम के लिए टी। हम एस भी यूज़ कर सकते हैं डिस्टेंस के लिए और टाइम टी, तो ये फॉर्मूला भी हो जाएगा, बात एक ही है, ठीक है जी। वहीं पे ये तो हुआ स्पीड क्या है। अब वेलोसिटी क्या है अगर हम लोग समझें तो वेलोसिटी इज लगभग लगभग सिमिलर टू स्पीड, बस स्पीड में डिस्टेंस अपॉन टाइम आया था, लेकिन वहीं पे अगर मैं बात करूं तो वेलोसिटी जो होता है वो बहुत हद तक सिमिलर है और वेलोसिटी हो जाता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। वेलोसिटी जो हो जाता है वो हो जाता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। स्पीड क्या है? Distance upon time. Velocity क्या है? Displacement upon time. दोनों बहुत अलग अलग चीज़ें हैं बट सेम ही हैं, कहने का मतलब है, मतलब वैसे बहुत अलग हैं, एक डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम है लेकिन एक डिस्टेंस अपॉन टाइम है। लेकिन अगर एक ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में चल रहा है, एक स्ट्रेट लाइन में चले जा रहा है, तो हमने बताया था डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर हो जाएगा, तो स्पीड और वेलोसिटी भी ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगी। तो वेलोसिटी क्या है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम है, ठीक है जी। अब आ, लिखा हुआ है टोटल डिस्प्लेसमेंट आपने कितना जो है वो कवर किया पर यूनिट टाइम, इसको हम लोग वेलोसिटी बोल देते हैं। अब क्योंकि ये डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम है और डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस ही होता है, बस उसमें डायरेक्शन ऐड हो जाती है काइंड ऑफ। ऐसे ही कई किताबें ऐसा ही बोलती हैं कि अगर मैं स्पीड में डायरेक्शन डाल दूं तो उसको वेलोसिटी कह देंगे। ऑल दो ठीक है ये स्टेटमेंट, बट ऐसे इसकी डेफिनेशन याद मत करना, डेफिनेशन वो याद करना कि velocity is displacement upon time. अब अगर मैं ऐसे बात करूं तो इनका जो सिंबल है, वेलोसिटी का भी सिंबल we होता है, बट अक्सर वेलोसिटी यानी कि वेक्टर क्वांटिटीज, ठीक है अभी बात कर लेंगे कि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, समझ ही गए होगे बिकॉज डिस्प्लेसमेंट आ गया है तो वेलोसिटी ऑटोमेटिकली एक वेक्टर क्वांटिटी हो जाएगी। बट जो भी वेक्टर क्वांटिटी होती है उनके ऊपर हम एरो लगा देते हैं। ऑल्दो हम ये नहीं लगाएंगे हर बार, ये तो पहली बार बना रहा हूँ तो बता रहा हूँ, बट दोनों का सिंबल we ही है, स्पीड का सिंबल भी वी है और वेलोसिटी का भी वी ही है। बस फ़र्क ये होता है कि आप चाहो तो उनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए वेलोसिटी के ऊपर एरो लगा सकते हो, बट हम हर बार लगाएंगे भी नहीं। और ऐसे डिस्प्लेसमेंट को भी एक्स से ही दिखाते हैं, बट क्योंकि वो वेक्टर होती है तो ऊपर एरो लगा देते हैं, नहीं तो नहीं भी लगाएंगे। तो ये हमारे पास डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम आ गया, ठीक है जी। अब अगर बात करें कि वेलोसिटी की एसआई यूनिट क्या होगी, तो आई होप ये आप समझते हैं कि दोनों की एसआई यूनिट तो सेम ही है, दोनों की एसआई यूनिट तो सेम ही है, क्योंकि वो है डिस्टेंस अपॉन टाइम और ये है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो दोनों की यूनिट जो है वो सेम ही है, विच इज़ मीटर और नीचे आ गया सेकेंड, यानी मीटर पर सेकेंड, जिसको मैं एम एस माइनस वन भी लिख सकता हूँ। अब आप मुझे बताइए, ये एक डैश क्वांटिटी हुई, ये एक स्केलर क्वांटिटी हुई या वेक्टर क्वांटिटी हुई?
तो आंसर है ये हुई, ये हुई एक वेक्टर क्वांटिटी। क्यों हुई ये वेक्टर क्वांटिटी भाई? क्योंकि अगर मैं डायरेक्शन चेंज कर दूंगा तो डिस्प्लेसमेंट चेंज हो जाएगा, अगर मैं डायरेक्शन को चेंज कर दूंगा तो डिस्प्लेसमेंट चेंज हो जाएगा, और अगर डिस्प्लेसमेंट चेंज हुआ तो वेलोसिटी भी चेंज हो जाएगी, जिसकी वजह से वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी बन जाती है। बट क्या ये कहना सही होगा? मुझे बताना कमेंट सेक्शन पे कि सर आपने ट्रू लिखा, सर आपने फॉल्स लिखा। कमेंट सेक्शन में लिखना सर ट्रू सर फॉल्स, ये स्टेटमेंट सुनने के बाद कि when object travels in a straight line, जब एक ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में चलेगा, when object travels in a straight line then speed is equals to velocity. Comment section में बताओ क्या ये बात सही है? अगर एक ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में चल रहा है तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट तो बराबर था ही, क्या स्पीड और वेलोसिटी भी बराबर हो जाएंगे? तो आंसर है यस, आंसर है यस कि नहीं? तो ट्रू है या फॉल्स है? कमेंट सेक्शन पे आई होप लिख दिया हो आपने, चेक करूंगा मैं ज़रा एक बार। देखें मैंने पार्ट वन में कोई सवाल पूछे थे आप लोगों से? जहाँ तक मुझे याद है पार्ट वन में तो मैंने कोई सवाल पूछे नहीं थे वैसे, बट फिर भी एक बारी मैं चेक कर लेता हूँ। हम्म, कहाँ है, क्योंकि, अ, बहुत अच्छा लगता है यार जब बच्चे कमेंट सेक्शन पे आंसर देते हैं ना, तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो एक बार देखते हैं कि भाई आप लोगों ने सही से आंसर दिए हैं कि नहीं दिए हैं। हम्म, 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 हम्म। Where is the lecture, here it is. ठीक है जी, तो कमेंट सेक्शन पे यस, स्मृति सिंह जी ने आंसर दिया है डिस्प्लेसमेंट इज ज़ीरो, और, अ, अंजना सिंह जी ने आंसर दिया है वेरी गुड। एक बहुत मुश्किल नाम है यूज़र डब्ल्यू एल एट, इसका आगे नहीं पढ़ पाऊंगा, बहुत लंबा है। इन्होंने भी सही आंसर दिया है। विनीत मंधन जी ने भी आंसर सही दिया है। और एक बच्चा कह रहा है न्यूमेरिकल कब सॉल्व करवाओगे भाई, आज करवा दिया, आज और भी आएंगे। दिनेश कुमार जी ने भी सही आंसर दिया है। यूज़र ट्वेल्व ए सी ने भी आंसर, ऐसे बहुत सारे और बच्चे हैं जिन्होंने आंसर सही दिए। अब जिनके मैंने नाम लिए हैं प्लीज़ इसी वीडियो में कमेंट कर देना कि मैंने आपके नाम लिए हैं, ठीक है। तो ये, अ, हमारा बेसिकली जो कंसेप्ट है वो ये है, ठीक है जी। एक सेकेंड रुकिएगा, हम्म हम्म हम्म। ठीक है जी। तो कहने का मतलब है बच्चों कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के ऊपर कुछ सवाल दिए थे तो उसके आंसर आपने दिए थे। तो ऐसे जब आप आंसर लिखते हो कमेंट सेक्शन पे तो एक अच्छा एक फ्रेंडली मैनर बनता है, एक अच्छा मैनर बनता है, तो वो देखने में बड़ा अच्छा लगता है, ठीक है। बट आगे बढ़ते हैं और आज थोड़ा सा पहले बात करते हैं कि how to convert speed from kilometre per hour to metre per second और वाइस वर्सा। तो पहले मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ कि कैसे इसे कन्वर्ट करते हैं, फिर हम कन्वर्ट भी कर लेंगे। तो ध्यान रखिएगा, अगर मुझे कोई स्पीड मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करनी है, मतलब मुझे अगर किलोमीटर पर आवर में दे रखी है और मुझे उसको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है, तो वैसे तो मुझे उसको किलोमीटर को मीटर में करूँगा तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दूँगा, है ना, और आर को सेकेंड में करने के लिए थ्री सिक्स डबल ज़ीरो से। तो वैसे तो मुझे उसको मल्टीप्लाई करना होता है थाउजेंड अपॉन में थ्री सिक्स डबल ज़ीरो से, बट क्योंकि ये आगे कटता है, आगे सॉल्व होता है, तो इसलिए मैं और करके लिख देता हूँ कि मैं अगर इसको आगे काटूंगा तो फाइव बाय एटीन आ जाएगा। इसलिए कई स्कूल वाले या टीचर भी या बच्चा भी सीधा ऐसे याद कर लेता है और करवाता भी है बच्चे को कि सीधा फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई कर दो। अगर मुझे किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो सीधा फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई कर दो। बट मैं इस बात के खिलाफ हूँ, मतलब आप फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई करो, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि वो फाइव बाय एटीन कैसे आया। एक्चुअली किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड और आर को सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए थ्री सिक्स डबल ज़ीरो, तो फिर उस हिसाब से फाइव बाय एटीन आ जाएगा। अगर मैं इसको काटता हूँ तो फाइव बाय एटीन आ जाएगा, लेकिन पता होना चाहिए कि फाइव बाय एटीन क्यों आया। ऐसे ही अगर उल्टा करना है, यानी कि मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर में जाना है, तो ऑब्वियस बात है उल्टा हो जाएगा, और इसके लिए मुझे मल्टीप्लाई थ्री सिक्स डबल ज़ीरो और डिवाइड बाय थाउजेंड, जिसको मैं उल्टा करके एटीन बाय फाइव भी कर सकता हूँ। मैं कह रहा हूँ आप सीधा एटीन बाय फाइव या फाइव बाय एटीन यूज़ कर लो, मना नहीं है, लेकिन आपकी अंतरात्मा को पता होना चाहिए कि वो आया कहाँ से। अगर आपकी अंतरात्मा को यही नहीं पता कि वो आया कहाँ से है, तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है सीधा रट्टे मारने का कि फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है जी। चलो इसके दो पार्ट हैं, एक आप करो एक मैं करता हूँ, फिर आगे बढ़ेंगे। पहला है हमारे पास थर्टी सिक्स किलोमीटर पर आवर को मुझ-, मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ऐसे भी, मुझे इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, आप इसे सीधा फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बट आपको पता होना चाहिए कि वो कैसे आया है। तो अगर मैं इसको इससे डिवाइड करता हूँ तो आंसर टू आ जाएगा, फाइव इंटू में टू टेन मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। जल्दी से अब आप one point eight kilometre per hour को कन्वर्ट करके कमेंट सेक्शन में टाइम स्टैम्प डाल के चौबीस मिनट कुछ सेकेंड आंसर लिख दिए जल्दी से।
हम्म, ये तो ओरली होने वाला सवाल है, हो गया होगा आई होप, और आई होप आपने लिख भी दिया होगा। 1.8 किलोमीटर पर आवर लिख दिया बच्चों। चलो आओ देखें, तो यहाँ पे 1.8 को भी मैं 5 बाई 18 से कर दूंगा और उसको डिवाइड कर दूंगा, तो ये मेरे पास 1 बाई 10 आ जाएगा या ऊपर 0.1 आ जाएगा, बात एक ही है। तो 0.5 मीटर पर सेकेंड मेरे पास आंसर, आई होप आपने कमेंट सेक्शन पे लिखा हो। और इसका उल्टा भी हो सकता है। तो हम किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड या मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना क्यों सीख रहे हैं? इसलिए सीख रहे हैं क्योंकि हमारी S I unit metre per second है, लेकिन हमारे इंडिया में ज़्यादातर हम किलोमीटर पर आवर यूज़ करते हैं। आपने कुछ देशों में देखा होगा कि माइल्स पर आवर का इस्तेमाल किया जा रहा है, बट हमारे देश में नहीं होता, इसलिए हमारे हमारे में पूरी नाइन्थ में तो इसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला, तो आपको उसकी टेंशन लेने की जो ज़रूरत है वो नहीं है। ठीक है जी, चलिए ये क्यों छोड़ा है मुझे नहीं पता है, लेकिन आओ कुछ सवाल हैं ये कर लेते हैं। यहाँ पे चलो ऐसा कर लेते हैं, कुछ आपको होमवर्क दे देते हैं, ठीक है ना, कुछ होमवर्क दे देते हैं। होमवर्क क्या है भाई आपके पास? होमवर्क है कन्वर्ट, उल्टा देते हैं, convert following into kilometre per hour. पहला है 15 मीटर पर सेकेंड और दूसरा है 36 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, इसको आपको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है, बहुत इजी काम है। चलिए एक सवाल आ रहा है, सवाल क्या है, in a rectangular track of length 4 metre, एक रेक्टेंगुलर ट्रैक है जिसकी लेंथ 4 मीटर और चौड़ाई 3 मीटर है। एक एथलीट जो है वो एक राउंड कवर करता है, 2.5 राउंड्स कवर करता है, सॉरी 100 सेकेंड के अंदर। तो आपको उसका स्पीड और वेलोसिटी निकालनी है। मैं क्वेश्चन को कंप्लीट कर देता हूँ यहाँ पे थोड़ा सा। Assuming that athlete starts from a corner, है ना, क्वेश्चन थोड़ा सा और कंप्लीट करते हैं। एज्यूम कर रहे हैं, क्वेश्चन में गिवन होगा ये कि वो कॉर्नर से स्टार्ट कर देता है। ठीक है, अब क्वेश्चन को समझो, हमारे पास एक रेक्टेंगुलर ट्रैक है और इस रेक्टेंगुलर ट्रैक की जो लंबाई है वो हमारे पास 4 मीटर है और जो चौड़ाई है वो हमारे पास 3 मीटर है। ऑब्वियस सी बात है। आपने कितने राउंड मारे? 2.5। ये ए मान लेते हैं, मान लो बी मान लेते हैं, सी मान लेते हैं, डी मान लेते हैं। अगर आपने नंबर ऑफ राउंड्स 2.5 मारे हैं नंबर ऑफ राउंड्स आपने 2.5 मारे हैं, वो भी 100 सेकेंड में, तो आपको वेलोसिटी और स्पीड निकालनी है। अब फॉर वेलोसिटी एंड स्पीड हमारे पास डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, तो अल्टीमेटली हमें अब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट जो है वो निकालना है। तो पहले मैं निकाल लेता हूँ एक राउंड में कितना डिस्टेंस होगा, है ना भाई। तो डिस्टेंस इन वन राउंड, एक राउंड में कितना डिस्टेंस होगा, तो आंसर है सरकमफ्रेंस, या जिसको हम रेक्टेंगल के केस में पैरामीटर कह देंगे। तो सीधा ऐड भी कर सकते हैं, four plus three seven and again seven plus seven आ जाएगा 14 मीटर। तो एक साइड 4 है, एक 3 है, एक 4 है, एक 3। मुझे पता है यार, कमेंट सेक्शन पे बेइज्जती मत करना कि हम इसमें, अ, टू एल प्लस बी, मुझे फॉर्मूला पता है, ऑब्वियसली बात है टू एल प्लस बी भी होता है, जैसे मर्जी आप करो। तो 14 मीटर ये एक राउंड में है। अब अगर मुझे डिस्टेंस इन 2.5 राउंड्स निकालना हो, अगर मुझे ये निकालना हो कि ये ढाई राउंड में, ये तो अभी भी किया था हमने, ये ढाई राउंड में कितना डिस्टेंस चलेगा, तो 14 मीटर तो एक में चल रहा है, तो ढाई से अगर इसको मल्टीप्लाई कर दें तो 14 इंटू में 2 तो हो गया 28, 28 में 7 ऐड करें 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, तो 35 मीटर आ जाएगा, है ना भाई। ठीक है, अब ये हमारे पास टोटल डिस्टेंस आ गया। लेकिन अगर मुझे डिस्प्लेसमेंट निकालना हो तो है कोई आप में से कोई होशियार बच्चा जो मुझे कमेंट सेक्शन पे इसका डिस्प्लेसमेंट बता दे क्या है? है कोई होशियार बच्चा जो इसका डिस्प्लेसमेंट बता दे क्या है भाई? वेट कर रहा हूं मैं, चलो हम्म वीडियो को पॉज कर लो, चलो ऐसा कर लो, वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन पे इसका डिस्प्लेसमेंट बता दो तो मज़ा आ जाए। तो आंसर आकर मैंने यहाँ से शुरू किया मान लो, तो पहला चक्कर काटा डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो, दूसरा काटा डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो, लेकिन अगला जब आधा काटा, अगला जब आधा काटा तो डिस्प्लेसमेंट हमारा ये हो गया, है ना भाई। तो ये हो गया डायगोनल, जिसको हम पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकते हैं। अंडर रूट बेस का स्क्वायर यानी कि 4 का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर यानी कि 3 का स्क्वायर, तो ये 16 प्लस 9, तो ये हमारे पास 25 आ जाएगा, विच इज़ 5 मीटर। अब हमारे पास डिस्टेंस भी आ चुका है और हमारे पास डिस्प्लेसमेंट भी आ चुका है, तो ऑब्वियस सी बात है हम यहाँ पे अब स्पीड और वेलोसिटी जो है वो निकाल सकते हैं। नहीं नहीं नहीं, ये तो हमारा आज का काम कर भी लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बट अभी तो हमारा क्वेश्चन ही सॉल्व नहीं हुआ है, तो इसको हम थोड़ा सा साइड कर देते हैं। ठीक है जी, अब हम लोग यहाँ पे एक बार डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट अगर आ चुका है तो अब हम लोग स्पीड और वेलोसिटी निकाल लेते हैं। तो अब आप मुझे बताओ स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम।
डिस्टेंस आपने एक चक्कर में कितना चला था भाई, तो थर्टी फाइव, फोर्टीन, और पाँच ढाई चक्कर में कितना आ गया था थर्टी फाइव, तो डिस्टेंस हो गया हमारे पास थर्टी फाइव, टाइम हमारे को लगा हंड्रेड सेकेंड, तो zero point three five metre per second हो गया। लेकिन वहीं पे अगर मुझे वेलोसिटी निकालनी हो तो वेलोसिटी का फॉर्मूला हमारे पास है डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट लेकिन हमने सिर्फ डायगोनल, क्योंकि पहला चक्कर जब काटा तो डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो गया, दूसरा काटा तो भी डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो गया, अगला आधा काटा तो यहाँ पहुँच गए, तो ये डायगोनल यानी कि डिस्प्लेसमेंट हो गया विच इज़ फाइव, और टाइम हमारे पास हंड्रेड ही है, तो zero point zero five metre per second हमारे पास स्पीड और वेलोसिटी, सॉरी स्पीड हमारे पास आई थी तो ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव और वेलोसिटी हमारे पास zero point zero five metre per second आ गई। तो यहाँ हमने स्पीड और वेलोसिटी पढ़ा। अगले लेक्चर में हम लोग थोड़ा सा एवरेज स्पीड एवरेज वेलोसिटी और उसके बाद एक्सेलरेशन की पढ़ाई करके, आ, जो कि हमारा तीसरा लेक्चर होगा, और चौथे लेक्चर में हम सारा ग्राफ पढ़ के इस चैप्टर को ख़त्म कर देंगे। तो चार लेक्चर ये चैप्टर जो है वो हमारा चलने वाला है। डन है जी? ठीक है। तो जो मैंने दो क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिए हैं उसको ईमानदारी से आप कर लीजिएगा और फिर आगे बढ़ के इस लेक्चर को आगे बढ़ाएंगे। तो thank you so much, thank you. Comment section पे प्लीज़ रेगुलर रहिए ताकि थोड़ा सा आपका मेरा रिलेशन जो है वो बने। और थैंक यू यार, thank you, thank you, thank you.